नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel tech and S K electric में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे farrata fan two blade motor के बारे में। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये हमने मोटर को भर लिया है। आज इसका हम आपको डेटा के बारे में बताएंगे। इसका परफेक्ट डेटा, एक ऐसा डेटा जो कि आपकी मोटर सालों साल तक चले। आप ये देख रहे हैं, ये छोटी छोटी सी मोटर है, छोटा farrata है ये, लेकिन बहुत अच्छी हवा देता है। इसमें दो पर वाली पंखुड़ी लगी होती है और ये 2800 आरपीएम में रिवाइंड होता है। दोस्तों, इसमें कुल टोटल चार कॉइलें लगती हैं, दो स्टार्टिंग में और दो रनिंग में। दोस्तों, अगर आपको किसी भी मोटर का डेटा चाहिए हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और उसका डेटा पूछ सकते हैं, चाहे वो farrata फ़ैन हो, चाहे वो ceiling fan हो, exhaustfan हो, 110 मोटर हो, किसी भी प्रकार का कूलर हो या कोई भी टिल्लू मोटर हो, आपको डेटा के बारे में ज़रूर बताया जाएगा। चलिए अब इस मोटर की डेटा के बारे में हम बात कर लेते हैं। इसकी अगर कोर की बात करें तो ये लगभग आधा इंच है, थोड़ा सा ज़्यादा है। अब इसकी क्वालों की बात कर लेते हैं तो दोस्तों इस, इसमें जो रनिंग का डेटा है वो है नंबर एल्युमिनियम वायर या कॉपर वायर से। इसकी जो कॉइल की लेंथ होगी वो होगी साढ़े छब्बीस से सत्ताईस इंच के बीच, और इसमें जो टर्न दिए हैं वो हमने तीन सौ तीन सौ टर्न दिए हैं। वो कॉइल की पिच एक से आठ एक राउंड, एक से दस एक राउंड और एक से बारह एक राउंड होगी। इस इन सभी में सिंगल सिंगल राउंड चलेगा। तो ये तो हो गई हमारी रनिंग की डेटा की बात। और अब बात कर लेते हैं स्टार्टिंग के डेटा की। तो दोस्तों, स्टार्टिंग का जो हमारा डेटा है वो स्टार्टिंग में हम जो एस डब्ल्यू जी इस्तेमाल करेंगे वो होगा चौंतीस नंबर। वो कॉइल की लेंथ लगभग छब्बीस इंच की होगी, छब्बीस से सत्ताईस इंच की। जो स्टार्टिंग की कॉइल होती है वो रनिंग की कॉइल से थोड़ी छोटी बनाई जाती है। टर्न इसमें दो सौ अस्सी देंगे और इसकी कॉइल की पिच एक से आठ, एक से दस, एक से बारह सिंगल सिंगल राउंड होगी। दोस्तों, ये तो हो गई एक डेटा की बात। अगर इसी मोटर को हम बत्तीस और चौंतीस से भरे तो उसकी भी परफॉर्मेंस बहुत ज़बरदस्त है, उसका डेटा भी आपको बताया जाएगा। और आप इसी मोटर को तैंतीस नंबर से भरना चाहें तो भी इसकी मोटर बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देती है। तो दोस्तों, अगले वीडियो में आपको तैंतीस नंबर से कैसे भरते हैं उसका डेटा क्या है, और बत्तीस नंबर से और चौंतीस नंबर से भरते हैं तो उसका डेटा क्या है मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप हमारे channel tech and S K electric को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि इस चैनल पे जो भी वीडियो अपलोड होती है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आप मोटर से रिलेटेड कोई भी सवाल हो, कोई भी क्वेश्चन हो, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें।
दोस्तों, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में और एक नई मोटर के डेटा के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।